Welcome to the channel Gyapanacademy. So आज के इस वीडियो में हम लोग पढ़ने वाले क्लास टेंथ का चैप्टर नंबर वन, जिसका नाम है जैवप्रक्रम। तो चलिए हम लोग वीडियो को शुरू करते हैं बिना देर किए, क्योंकि इस वीडियो में आपका पूरा लेसन वन समाप्त हो जाने वाला है। तो वीडियो स्किप नहीं करेंगे, शुरू से लेकर अंत तक समझेंगे। तो यहाँ हम आपके biology chapter 1, जिसका नाम है जैवप्रक्रम और पोषण, इसके हम कुछ टॉपिक को यहाँ लिख दिए हैं और हम बारी बारी से एक एक टॉपिक को हम समझ कर आगे बढ़ेंगे। तो चलिए हम लोग सबसे पहले जैवप्रक्रम नाम के चैप्टर को शुरू करने से पहले हम लोग ये समझ लें कि सजीव और निर्जीव होता क्या है। देखिए, आप लोग फाइव क्लास से ही पढ़ते आ रहे हैं कि सजीव और निर्जीव किसे कहते हैं। देखिए, सजीव उसे कहते हैं जिसके अंदर वृद्धि और विकास होती है, जो गति करता है, जो बोलता है, जो सुनता है, यानी जिसके अंदर कोई ना कोई क्रिया प्रक्रिया हो रही है, कुछ ना कुछ चेंजिंग हो रही है, जिसे हम लोग सजीव कहते हैं। और निर्जीव के अंदर ये कोई क्रियाविधि देखने को नहीं मिलता है, जिसे हम लोग निर्जीव कहते हैं। तो यहाँ हम सजीव और निर्जीव को समझ गए, अंतरों को। अब देखिए, सजीव का निर्माण कैसे होता है। तो सजीव का निर्माण कराने के लिए सबसे पहले कोशिका मिल करके ऊतक का निर्माण करते हैं और बहुत सारे ऊतक मिलकर के अंग का निर्माण करते हैं और बहुत सारे अंग मिलकर के अंग तंत्र और फिर उसके बाद से मानव शरीर का निर्माण होता है। जैवप्रक्रम क्या है? देखिए, जैवप्रक्रम हम उसे कहते हैं जैसे कि मानव जीवन में सुबह से लेकर शाम तक और जन्म से लेकर मृत्यु तक हम जो कुछ भी क्रियाएं करते हैं उसे हम लोग जैवप्रक्रम कहते हैं। यानी कि जैवप्रक्रम के माध्यम से, बायोलॉजिकल प्रोसेस के माध्यम से हम हर एक काम, हर एक क्रियाविधि को संपन्न करते हैं। और इस क्रियाविधि को सुचारू रूप से चलाने के लिए, इसका मेंटेन करने के लिए तीन आवश्यक क्रियाएं होती हैं हमारे शरीर के अंदर, जिसके बिना हमारा जीवन संभव नहीं है। यानी कि अगर ये तीन क्रियाएं नहीं हो तो हमारा जीवन संभव नहीं है। तो हम लोग समझेंगे कि पोषण किसे कहते हैं। देखिए, हम यहाँ वैसे भी डिफिनेशन को लिख दिए हैं कि वह विधि जिसके जरिए जीव अपना भोजन प्राप्त कर उपयोग करता है और उपयोग करके अपना वृद्धि और विकास करता है, जिसे हम लोग पोषण कहते हैं। क्लियर? अब यहाँ जो पोषण है, पोषण ये दो तरीके से जीवों के अंदर होता है। यानी कि भोजन की प्राप्ति जीवों को दो तरह से होती है, पहला स्वपोषण और दूसरा को परपोषण कहते हैं। अब स्वपोषण किसे कहते हैं? तो देखिए, स्वपोषण का सबसे पहला एग्जाम्पल हरे पेड़ पौधे। और हरे पेड़ पौधे आप फाइव क्लास से ही पढ़ते आ रहे हैं कि हरे पेड़ पौधे अपना भोजन स्वयं संश्लेषित कर अपना वृद्धि और विकास करता है। तो यहाँ पर ऐसा जीव जो अपना भोजन खुद से बना करके अपना वृद्धि और विकास करे, उसे हम लोग कहते हैं, उस प्रक्रम को हम लोग कहते हैं स्वपोषण। और जो अपना भोजन स्वयं बनाकर स्वयं संश्लेषित करता है, यानी खुद को यूज करता है अपना वृद्धि और विकास कराने के लिए, तो उसको हम लोग कहते हैं स्वपोषी। अब हम लोग दूसरा समझेंगे परपोषण किसे कहते हैं। देखिए, परपोषण, जीव जब अपना भोजन प्राप्त करने के लिए किसी दूसरे पर आश्रित होता है, यानी कि वो भोजन स्वयं से ना बना करके वो दूसरे के बनाए हुए भोजन को प्राप्त कर अपना वृद्धि और विकास करता है, उसे हम लोग कहते हैं परपोषण। परपोषण का एग्जाम्पल हो सकता है कवक, जीवाणु, पौधों में अमरबेल और मनुष्य भी हो सकता है। अब बात करते हैं कि जो स्वयं भोजन नहीं बनाता है, दूसरों पर आश्रित होकर के अपना वृद्धि और विकास कराता है, यानी दूसरों के बनाए हुए भोजन को प्राप्त कर अपना वृद्धि और विकास कराता है, उस जीव को हम क्या कहते हैं? तो उस जीव को हम लोग कहते हैं परपोषी। ठीक है, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं स्वपोषण। तो देखिए, स्वपोषण में जिस प्रक्रिया द्वारा भोजन बनाया जाता है उस प्रक्रिया का हम लोग कुछ ना कुछ नाम देते हैं। देखिए, स्वपोषण में हरे पेड़ पौधा अपना भोजन जिस प्रक्रिया द्वारा भोजन तैयार करता है ना, उस प्रक्रिया का नाम हम लोग प्रकाश संश्लेषण नाम देते हैं। अब प्रकाश संश्लेषण के दौरान कुछ न कुछ आवश्यक शर्तों से गुजरना होता है, यानी कि पौधे क्या करता है कि सूर्य से प्रकाश और वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड ग्रहण करके और पृथ्वी से जल एवं खनिज तत्वों को एक साथ मिला करके वो अपना भोजन तैयार करता है। अब भोजन तैयार करने की स्थान कहाँ होती है? तो देखिए, प्रकाश संश्लेषण की जो घटना होती है ना, जो घटना होती है वो स्थान पत्तियों में होती है। तो पौधों की हम पत्तियों का यहाँ एग्जाम्पल हम दे रहे हैं, जैसे ये पत्तियाँ हैं। अब आप यहाँ देख रहे हैं कि ये पत्ती हैं जिसमें एक छोटा छोटा छिद्र होता है। इस पत्तियों के अंदर छोटा छोटा छिद्र होता है। इस छिद्र का नाम हम देते हैं रंध्र, और इन्हीं रंध्र के द्वारा वायुमंडल से कार्बन डाइऑक्साइड को ग्रहण किया जाता है और इन्हीं पत्तियों में प्रकाश का अवशोषण किया जाता है। अब मैं आपको बता दूं कि ये पृथ्वी से जो जल एवं खनिज पहुंचता है जड़ों के द्वारा पत्तियों तक, और पत्तियों में जो भोजन बनाने की प्रक्रिया पूरी हो जाती है तो उन्हीं पत्तियों के माध्यम से पौधों के अनेक भागों में भोजन की प्राप्ति होती है और फिर उसका वृद्धि और विकास होता है। इसीलिए तो बोला जाता है पत्तियों को food factories of the plant. तो चलिए यहाँ तक आप लोग स्क्रीनशॉट लीजिए, तब तक फिर हम आगे लिखते हैं और फिर समझाते हैं अगले टॉपिक को। तो चलिए अब हम लोग अगला टॉपिक समझते हैं, वो है परपोषण। वैसे तो हम परपोषण पहले बता ही दिए हैं कि परपोषण किसे कहते हैं। जब जीव अपना भोजन प्राप्त करने के लिए किसी दूसरे पर आश्रित होता है, यानी दूसरे के बनाए हुए भोजन को प्राप्त करता है, तो इस प्रक्रम को हम लोग कहते हैं परपोषण। और जो प्राप्त करता होता है, जो दूसरे पर आश्रित रह करके अपना भोजन प्राप्त करता है, तो वो प्राप्त करता है परपोषी कहलाता है। दूसरे पर जो आश्रित रह करके हम लोग जो भोजन प्राप्त करते हैं वो तीन तरीकों से प्राप्त करते हैं। एक मृत जीवी पोषण होता है, और दूसरा परजीवी पोषण होता है, और तीसरा प्राणी संपोषण होता है। देखिए, मृत जीवी पोषण में क्या होता है ना कि ऐसा जीव जो सड़े गले पदार्थों से अपना पोषण की प्राप्ति करता है, यानी कि कोई भी जीव अगर मर गया है तो अगर एक जीव सड़े गले मरे हुए जीवों से अपना भोजन की प्राप्ति कर रहा है तो इस प्रक्रिया को हम कहेंगे, इस पोषण को हम कहेंगे मृतजीवी पोषण। और उसका एग्जाम्पल क्या हो सकता है, कवक और बैक्टीरिया। वो कवक और बैक्टीरिया क्या होता है ना कि जो सड़े गले पदार्थ जो होते हैं ना उसी अपना भोजन की प्राप्ति करता है। अब यहाँ पर है परजीवी पोषण। तो परजीवी पोषण क्या होता है ना कि ये हमारे और किसी भी जीव या किसी भी जीवधारी के शरीर में अस्थायी या अस्थायी रूप से थोड़े देर के लिए रह करके अपने पोषण की प्राप्ति करता है, यानी अपनी भोजन की प्राप्ति करता है। यानी कि कवक है चाहे अमरबेल। अमरबेल तो आप देखे होंगे, अमरबेल का जो पौधा होता है ना ये किसी दूसरे पौधे के ऊपर जा करके चढ़ जाता है और उसके बाद से अपना भोजन की जो प्राप्ति होता है ना, अपना जो वृद्धि और विकास करता है, उन्हीं पौधों से रह करके अपना भोजन की प्राप्ति कर अपना वृद्धि और विकास कराता है। तो हम लोग आगे देखते हैं, वो है प्राणिसम पोषण। प्राणिसम पोषण किसे कहते हैं? तो देखिए, पोषण की वह विधि जिसमें प्राणी जीव जंतुओं की तरह अपना भोजन की प्राप्ति करता है और अपना वृद्धि और विकास करता है, तो उसे हम लोग कहते हैं प्राणिसम पोषण। इसका एग्जाम्पल हो सकता है अमीबा और मेढक। तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट समझते हैं कि जंतुओं में पोषण किस तरीके से होती है। देखिए, जंतु दो तरह से होती है, पहला एक कोशिक और दूसरा बहुकोशिक। यहाँ हम एक कोशिक के बारे में चर्चा करेंगे पहले। देखिए, एक कोशिक जीव अमीबा है, इसकी पोषण विधि क्या है? तो देखिए, इसका पोषण विधि मुख्य रूप से पहले अंतर्ग्रहण होता है, उसके बाद से पाचन होता है, उसके बाद से बहिष्करण होता है। अब देखिए, यहाँ हम अमीबा का एक चित्र बना दिया हूँ, अमीबा को बड़ा साइज में करके बना दिया हूँ। देखिए, अमीबा के अंदर मुख्य रूप से एक केंद्रक होता है, उसके बाद से ये अमीबा इस ढंग से होता है और उसका आकार जो है ना, भोजन लेने के दौरान और भोजन को बहिष्करण करने के दौरान इसका आकार में बदलाव होते रहता है। देखिए, ये क्या है ना कि यहाँ पर भोजन है और इस भोजन को प्राप्त करने के लिए अपने कुटपाद को खोलता है। जिस तरीके से मनुष्य भोजन करने के लिए अपने मुख को खोलता है, यानी अपने मुंह को खोलता है भोजन को अंदर ले जाने के लिए, उसी तरीका से ये जो अमीबा है अपने कुटपाद को यानी अपने मुख को खोलता है और यहाँ पर रखे भोजन को, यहाँ पर उसके इर्द गिर्द में जो भोजन होता है ना, उस भोजन के लिए अपना मुंह को खोलता है और भोजन को प्राप्त करता है। ठीक है ना। प्राप्त, देखिए, यही अमीबा यहाँ से भोजन को प्राप्त करता है, तो प्राप्त करने के दौरान क्या होता है, भोजन का अंतर्ग्रहण होता है, यानी कि भोजन की अमीबा के रसधानी में क्या हो रहा है, प्राप्त किया जा रहा है, यानी इस भोजन को रसधानी के अंदर एंट्री किया जा रहा है। अब यहाँ पर क्या हो रहा है ना कि थर्ड स्टेज में क्या होता है ना कि अब इस रसधानी के अंदर, यानी इस भोजन रसधानी के अंदर इस भोजन का पाचन होता है। पाचन होने के बाद क्या होता है ना कि फिर ये कुटपाद को अपना खोलता है, यानी मुंह को खोलता है और फिर उसे क्या करता है ना कि बाहर कर देता है। तो यहाँ तीसरे स्टेज में आपने देख लिया ना कि भोजन को रसधानी के अंदर ले करके भोजन को पाचन करा लिया, ठीक है ना। भोजन को पचाने के बाद मनुष्य हो चाहे कोई भी जीव हो, वो उसको वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालने की कोशिश करता है। तो यहाँ पर क्या होता है ना कि चौथे स्टेज में इस पचे हुए भोजन के बाद जो वेस्ट मटेरियल हो वो बाहर निकलेगा। जब वेस्ट मटेरियल बाहर निकलेगा ना तो वेस्ट मटेरियल को बाहर निकलने की प्रक्रिया बहिष्करण कहलाती है। यहाँ तक क्लियर हो गया ना। अब चलिए आप लोग अगला टॉपिक को क्लियर करते हैं, तब तक आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए।
तो चलिए अब हम लोग अगले टॉपिक को क्लियर करते हैं, जिस टॉपिक को मैं यहाँ लिख दिया हूँ। देखिए, बहुकोशिक जीव में मानव और उसका पाचन। देखिए, इससे पहले हम लोग एक कोशिक जीव में भोजन का पाचन कैसे होता है और utsarjan कैसे होता है ये हम लोग क्लियर कर चुके हैं। लेकिन अब यहाँ हम लोग जो पढ़ने वाले हैं वो बहुकोशिक जीव के बारे में पढ़ने वाले हैं। बहुकोशिक जीव किसे कहते हैं? देखिए, बहुत सारे कोशिकाओं से मिलकर बनने वाले जीव उसको बहुकोशिक जीव कहते हैं। अब यहाँ पर जो है इसकी पाचन कैसे होती है, तो पाचन कराने के लिए दो अंग जिम्मेदार होते हैं, आहार नाल और पाचक ग्रंथियाँ होती हैं। देखिए, आहार नाल की लंबाई जो होती है ना वो 8 से 10 मीटर की होती है। आहार नाल किसे कहते हैं? जिस रास्ते से भोजन होकर गुजरता है ना उस रास्ते को हम लोग कहते हैं आहार नाल। ठीक है, अब देखिए, आहार नाल से तो भोजन प्रवेश करता है और जिस तरीके से आगे बढ़ता है अलग अलग अंगों को एंट्री करते हुए गुदा द्वार यानी मल द्वार तक पहुंचता है। देखिए, सबसे पहले मुख गुहा में भोजन हम लोग लेते हैं, यानी मुंह को हम लोग कहते हैं मुख, ठीक है ना, यानी मुख गुहा में भोजन प्रवेश करता है। और जब मुख गुहा में प्रवेश करता है ना तो मुख गुहा के अंदर जीभ होता है और दांत होता है। जीभ एक मांसल संरचना की होती है, जो आगे वाला जो हिस्सा होता है ना वो फ्री रहता है मूव करने के लिए, लेकिन जो उसकी आखिरी वाला जो सतह होता है वो नीचे वाला सतह से बैठा हुआ रहता है, यानी वो मूव नहीं करता है, वो एक जगह फिक्स रहता है। अब जो दांत होता है ना वो दांत चार तरह के होते हैं। दांत टोटल मानव का जो युवा मानव जो होते हैं ना उसके टोटल बत्तीस दांत होते हैं, ठीक है ना। अब यहाँ पर कृंतक, भेदक, अग्रचर्वणक और चर्वणक, ये चार तरह के जो दांत होते हैं ना उनकी संख्या को भी मैं लिख दिया हूँ कि कृंतक कितने पीस होते हैं, भेदक कितने पीस होते हैं, अग्रचर्वणक कितने पीस होते हैं और चर्वणक कितने पीस होते हैं। देखिए, कृंतक का काम क्या होता है? कृंतक का काम होता है जिसकी संख्या है चार, ये सिर्फ काटने का, ये जो आगे वाला हिस्सा है ना ये कृंतक कहलाता है। और कृंतक की दांतों की संख्या कितनी होती है? चार। और भेदक क्या होता है? जो चीरने फाड़ने का काम करता है, ठीक है ना, तो उसको हम लोग भेदक कहते हैं, उस दांत को हम लोग भेदक कहते हैं। और अग्रचर्वणक यानी जो सबसे हमारे दांत के सबसे जो आखिरी वाला जो दांत है ना उसके जस्ट आगे वाला दांत अग्रचर्वणक कहलाता है, जिसकी संख्या चार होती है। और चर्वणक किसे कहते हैं? जो बिल्कुल चौड़ा होता है और जो भोजन को पीसने का काम करता है, जिसे हम लोग चबाने का कार्य करते हैं भोजन को। तो यहाँ पर आपका क्लियर हो गया कि कृंतक किसे कहते हैं, भेदक किसे कहते हैं, और अग्रचर्वणक और चर्वणक किसे कहते हैं। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए, अब जो हम लोग दांत को पढ़े हैं, चार तरह के दांतों को, उसमें से एक दांत को हमने बना दिया है यहाँ पर, और इस दांत के अलग अलग पार्ट को मैंने लिख दिया है। देखिए, इसके नीचे वाले जो हिस्सा होता है ना उसको जड़ कहते हैं, और जो बीच वाला हिस्सा होता है उसको गर्दन कहते हैं, जिसको ग्रीवा भी कहते हैं।
और जो ऊपर वाला हिस्सा होता है ना उसको सिर कहते हैं, और उसके बीच वाला दांत का जो बीच वाला होता है ना स्थान, उसको हम लोग मज्जा गुहा कहते हैं, पल्प कैविटी। और इस दांत के ऊपर जो है ना एक लेयर चढ़ा हुआ रहता है जिसको हम लोग बोलते हैं इनेमल, ठीक है ना। ये दांत बहुत कठोर होता है और ये जो इनेमल का परत जो चढ़ा हुआ रहता है ना, ये इतना स्ट्रांग होता है, इतना कठोर होता है कि इसको तोड़ने के बाद ये टूट नहीं सकता है, ठीक है। अब यहाँ पर क्या होता है ना कि दांत सड़ता कैसे है, तो देखिए दांत जो सड़ता है ना वो इस चीज़ को सड़ा कर नहीं सड़ता है, ये पल्प गुहा जो पल्प कैविटी जो होता है, जो मज्जा गुहा होता है ना, इसी में जो है ना डेयरी मटेरियल को खाते हैं या फिर कुछ भोजन को हम लोग खा लेते हैं, ब्रश नहीं करते हैं, तो यहाँ पर क्या होता है ना कि बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, जिसकी वजह से इस मज्जा गुहा में आकर के भोजन फंस जाता है और कुछ दिन तक ऐसे छोड़ देने के बाद ये मज्जा गुहा सड़ने लगता है और धीरे धीरे सड़ा कर नीचे तक चला जाता है, जिससे ये दांत सड़ जाता है, ठीक है। तो यहाँ दांत के बारे में लगभग क्लियर हो ही गया। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं कि जब भोजन को हम लोग चबा लेते हैं और चबाने के बाद जो भोजन ग्रास नली से होकर के आमाशय तक पहुँचता है, तो इस ग्रास नली में क्रमाकुंचन की घटना होती है, ठीक है ना। क्रमाकुंचन की घटना क्या कहलाती है, तो देखिए इस ग्रास नली का सिकुड़ना, ठीक है ना, और फैलना क्रमाकुंचन कहलाती है, ठीक है ना। ग्रास नली का सिकुड़ना और फैलना क्रमाकुंचन की घटना कहलाती है। देखिए जब भोजन आगे बढ़ता है ना तो ये ग्रास नली फैल जाता है, यानी कि भोजन मान लीजिए यहाँ तक पहुँचा तो ये यहाँ पर आ, ये ग्रास नली क्या हुआ, फैल गया, लेकिन भोजन फिर थोड़ा सा आगे बढ़ेगा, ठीक है ना, तो ये वाला हिस्सा अब पचक जाएगा, ठीक है ना, ये वाला हिस्सा पिचक जाएगा और ये वाला हिस्सा फैल जाएगा। तो यही सिकुड़न और फैलना, यानी इस ग्रास नली के सिकुड़ने और फैलने की घटना क्रमाकुंचन कहलाती है। तो ये ग्रास नली से होकर के भोजन आमाशय तक पहुंच जाता है। अब देखिए क्या होता है ना, इस मुख गुहा से ना, ठीक है ना, इस मुख से, ठीक है ना, लार ग्रंथि निकलती है जो भोजन को वहीं पर पचाने का कार्य करता है। उसके बाद से इस आमाशय से, इस आमाशय से जठर ग्रंथि निकलती है, ठीक है ना, जो भोजन को पचाने के लिए जिम्मेदार होती है, ठीक है ना। अब क्या होता है ना कि पेट के दायां साइड लीवर होता है, जिसे क्या होता है ना कि पित्त रस निकलता है, ठीक है ना। यहाँ दायां साइड क्या होता है, लीवर होता है, जो पित्त रस निकल करके इस आमाशय में मिलता है, जिसे भोजन को पचाने के लिए जिम्मेदार होता है। उसके बाद से क्या होता है ना कि पेट के जस्ट नीचे, यहाँ ये पेट है, इसके जस्ट नीचे क्या होता है, अग्न्याशय होता है, ठीक है ना, पेंक्रियाज होता है, जिसे पेंक्रियोटिक जूस का सिक्रीशन होता है और ये क्या होता है, भोजन को पचाने के लिए जिम्मेदार होता है। क्लियर। अब उसके बाद से जब यहाँ से भोजन आगे बढ़ता है छोटी आंत में, तो कुछ छोटी आंत में भी रस का स्राव होता है जो भोजन को माने जो यहाँ से पच कर जाता है और थोड़ा बहुत नहीं भी पचा रहता है उसको पचाने का पूरा कार्य संपन्न हो जाता है। उसके बाद से क्या होता है ना कि इस छोटी आंत से बड़ी आंत में पहुंचता है। यहाँ से मैंने बड़ी आंत बना दिया है। और इसी बड़ी आंत, देखिए अब छोटी आंत की लंबाई कितनी होती है, तो छोटी आंत की जो लंबाई होती है वो आपको ऑप्शन में पूछ सकता है, एग्जाम जब आप देने जाएंगे ना तो आपसे पूछ सकता है कि छोटी आंत की लंबाई कितनी होती है। तो छोटी आंत की लंबाई जो होती है ना वो छः मीटर की होती है और उसकी चौड़ाई ढाई इंच की होती है। अब बड़ी आंत की लंबाई कितनी हो सकती है, तो देखिए बड़ी आंत की जो लंबाई होती है ना वो डेढ़ मीटर की होती है, ठीक है, क्लियर। तो बड़ी आंत से जब भोजन एंट्री करता है और बड़ी आंत से होकर के आगे बढ़ता है तो मल द्वार तक आकर रुक जाता है और उसके बाद से इसी मल द्वार के रास्ते से भोजन जो वेस्ट मटेरियल बन करके जिस मल द्वार में रुका हुआ रहता है ये बाहर निकल जाता है, ठीक है ना। अब हम लोग का जो अगला टॉपिक है वो है लास्ट टॉपिक, जिसको हमने बताया था कि मानव के बायोलॉजिकल प्रोसेस करने के दौरान जिम्मेदार जो होते हैं वो पोषण तो होते हैं, और हमने एक कोशिकीय जीव में पोषण के बारे में हमने समझ लिया, बहुकोशिकीय जीव में पोषण कैसे होता है, पाचन कैसे होता है और उस पचे हुए भोजन का बहिष्करण कैसे होता है यानी उत्सर्जन कैसे होता है, ये तो हम लोग समझ लिए। तो लगभग लगभग हम लोग समझने के बाद उत्सर्जन हमें समझाने की कोई ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन फिर भी मैं समझा दे रहा हूँ कि मैंने बताया था कि जब हम लोग पूरे सुबह से लेकर शाम तक और जन्म से लेकर मृत्यु तक जो कुछ भी क्रियाविधि करते हैं ना उसको जैव प्रक्रम कहते हैं, ठीक है ना। और जैव प्रक्रम के लिए जो मेंटेनेंस का कार्य करता है वो होता है पोषण, श्वसन और उत्सर्जन। तो पोषण के बारे में एक कोशिकीय और बहुकोशिकीय जीव के बारे में पढ़ने के दौरान हम लोगों ने पोषण के बारे में पूरा समझ लिया, लेकिन अब बात करते हैं कि श्वसन किसे कहते हैं। तो श्वसन हम उसे कहते हैं जब हम लोग, देखिए हर एक जीव को श्वसन की जरूरत होती है, बिना श्वसन के इंसान जिंदा कैसे रह सकता है, जीव कैसे जिंदा रह सकता है, नहीं जिंदा रह सकता, वो मर जाएगा, उसकी मृत्यु लाजिम है, ठीक है। तो श्वसन किसे कहते हैं, तो श्वसन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसके दौरान हम लोग ऑक्सीजन को ग्रहण करते हैं और फिर कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालते हैं। यानी कि जब ऑक्सीजन हमारे शरीर में प्रवेश करता है तो घुल मिल जाने के बाद हमारे शरीर में पूरे घूमने के बाद जब बाहर निकलता है तो कार्बन डाइऑक्साइड के फॉर्म में बाहर निकलता है। तो ऑक्सीजन लेने और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालने की यह प्रक्रिया श्वसन कहलाती है। और उत्सर्जन किसे कहते हैं, हम क्या करते हैं ना कि भोजन को अपने शरीर के अंदर ले जाते हैं और जो वेस्ट बन करके जो हमारे शरीर से बाहर निकलता है, तो पचे हुए भोजन को, ठीक है ना, पचे हुए भोजन शरीर से बाहर निकलने की यह प्रक्रिया उत्सर्जन कहलाती है। तो यहाँ आपका ये टॉपिक क्लियर हो गया। अब आप इसका स्क्रीनशॉट लीजिए। तो ये जो था बायोलॉजी का चैप्टर नंबर 1 जिसका नाम है जैव प्रक्रम, ये पूरा लगभग लगभग सारे टॉपिक को क्लियर करते हुए हम लोगों ने क्लियर कर लिया। ये बिल्कुल शॉर्टकट हमने सारे टॉपिक को क्लियर करा दिया। अगर इसके बावजूद भी कोई कंफ्यूजन है तो आप कमेंट बॉक्स में लिख करके हमें बताइएगा, उस कंफ्यूजन पर कोई वीडियो बना दिया जाएगा। तब तक के लिए जय हिंद।